इससे अच्छा तो वो मोदी है, यकीन माने उसके लोग उसे कैसे मानते हैं और वो कैसे अपने लोगों के साथ संसेर है मोदी। हमें मोदी मिल जाए, हमें तो नहीं नवाज शरीफ चाहिए, ना बेनज़ीर चाहिए, ना हमें इमरान खान चाहिए, कोई भी नहीं, जनरल मुशर्रफ भी नहीं चाहिए हमें। हमें सिर्फ प्राइम मिनिस्टर मोदी चाहिए जो इस मुल्क के टेढ़ों को सीधा करे।
उनका मीडिया ना वफादार है India के साथ, हमारा मीडिया वफादार नहीं है।
अच्छा,
ये बात माने आप, पता नहीं आप लगाती हैं ये बात कि नहीं।
नहीं मैं लगाऊंगी लगाऊंगी, ठीक है।
ये आपने बात लगानी है। देखें, उसकी वजह ये उनका जो मीडिया ना कभी भी अपनी पोएटी नहीं दिखाता।
अगर तुम मोमिन रहोगे तुम सरबुलंद रहोगे, अगर तुम मोमिन नहीं होगे तुम जलील होगे। आप चेक कर लें, हम जलील हैं कि हम सरबुलंद हैं। हम मोमिन नहीं हैं, हम मुनाफिक हैं।
अभी रिसेंटली आप India से दोस्ती कीजिए, आपका चिकन भी सस्ता हो जाएगा, आपके टमाटर, प्याज, आलू, ईच एंड एवरीथिंग, हर चीज़ सस्ती हो जाएगी। अगर अभी भी अना, अपनी जो झूठी अना है, इसे झूठी अना कहते हैं, ये झूठी अना को अभी भी ख़त्म करें, India के साथ दोस्ती कर लें। वो बड़ा भाई है, मान लो वो बहुत बड़ा है आपसे।
अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूं Sana Amjad. नाज़रीन, Pakistan के डिफेंस मिनिस्टर khawajaasif ने एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट दी है कि Pakistan डिफ़ॉल्ट हो चुका है और हम एक डिफ़ॉल्ट मुल्क में रह रहे हैं। नाज़रीन, 1947 में pakistan zindabad के नारे लगाए जाते थे, लेकिन अब Pakistan की अवाम जो नारे लगा रही है वो ये है कि भाग ज़िंदा Pakistan से, चाहे India ही क्यों ना जाना पड़े। इसी पर आज हम बात करेंगे Pakistan की अवाम से कि इस वक्त Pakistan के हालात कैसे हो गए हैं। पहले जो लोग pakistan zindabad के नारे लगाते थे, अब वो Pakistan से ज़िंदा भागने के नारे लगाने पर मजबूर हैं और India जाकर रहने पर भी मजबूर हो चुके हैं। तो इसी पर बात करेंगे आज हम Pakistan की अवाम से। तो आइए चलिए हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप?
जी वालेकुम सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह।
सर, Pakistan के डिफेंस मिनिस्टर khawajaasif साहब ने एक तहलका खेज स्टेटमेंट दे दी है कि Pakistan डिफ़ॉल्ट हो चुका है और हम सब एक डिफ़ॉल्ट मुल्क में रह रहे हैं। क्या कहेंगे आप?
ये khawajaasif साहब ये नून लीग वाले हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह सच बोला इन्होंने, क्योंकि ये बड़ी देर से ना हमें घुमा रहे हैं। और आपको एक चीज़ बताऊं, डिफ़ॉल्ट तो तकरीबन हम लोग हो चुके हुए हैं, क्योंकि इन्होंने ना एक लॉलीपॉप दिया है हमें।
अच्छा,
लॉलीपॉप समझते हैं ना आप, कि पंजाबी में कहते हैं ट्रक दी बत्ती दे पीछे लाता है इन्होंने सानू। अभी आप देखिएगा कि जो इन्होंने आईएमएफ से मुआहदे किए हैं, जो इन्होंने उनसे मतलब पैसे लिए हैं, डॉलर लिए हैं, ये वक्ती तौर का आराम है। यानी कि डॉक्टर से हम दवाई लेते हैं, पेन किलर लेते हैं, तो पेन किलर वक्ती तौर पे तो पेन को ठीक कर देता है, लेकिन वो हमेशा के लिए ठीक नहीं होता, उसका इलाज करवाना पड़ता है। अभी जो इन्होंने किया, इन्होंने मज़ीद हमें दलदल में और डाल दिया है। अभी तो वक्ती तौर पे हमें थोड़ा सा आराम आ गया है, कुछ देर बाद सही समझ आएगी कि ये हुआ क्या है हमारे साथ और इन्होंने हमारे साथ किया क्या है। अभी देखिए कि हमारे मुल्क की बदकिस्मती चेक करें कि हम किस मुल्क में पैदा हुए हैं, कि जिस मुल्क में हमने टैक्स भी दिया सारी ज़िंदगी, हमने कुछ भी परचेज़ किया उसके ऊपर टैक्स दिया गवर्नमेंट को, और हमारे साथ क्या हुआ है इस मुल्क के बीच में कि उस टैक्स का ना हमें कोई तहफ़्फ़ुज़ दिया गया, ना वो रिटर्न हुआ टैक्स हमें, और पता चला जी हमारा मुल्क डिफ़ॉल्ट ब्लैक हो रहा है, डिफ़ॉल्ट हो रहा है, बैंक करप्ट हो रहा है, पेट्रोल नहीं है इनके पास, कोई चीज़ नहीं इनके पास, ये क्या कर रहे हैं? इससे अच्छा तो हम हिंदुस्तान में ठीक थे, यकीन मानिए।
आपको पता है कि 1947 में जब Pakistan बना तो pakistan zindabad के नारे लगते थे, लेकिन अब टीवी चैनल्स पर जो नारे चलते हुए नजर आ रहे हैं वो ये है कि Pakistan se zinda भागो चाहे India चले जाओ।
जी बिल्कुल ठीक नारे लग रहे हैं। वही चीज़ मैं आपको बताने लगा था कि nineteen forty, nineteen forty seven something जब हमारा Pakistan आज़ाद हुआ India से, अंग्रेज़ों की गवर्नमेंट थी। मैं कह रहा हूँ अल्लाह ना करता ऐसा होता ही ना, सारा पाक हिंद एक होता। आज आपको टमाटर बीस रुपये किलो मिलते, चिकन डेढ़ सौ रुपये किलो मिलता, पेट्रोल डेढ़ सौ रुपये लीटर मिलता आपको। अब हमारी बदकिस्मती नहीं है कि इतने अरसे के बाद हमें मतलब एक अल्लाह पाक ने पाकिस्तानी मुल्क दिया जिसमें मुसलमानों वाला सिलसिला ही कोई नहीं है, चक्कर ही कोई नहीं है मुसलमानों वाला। तो इससे अच्छा तो वो मोदी है, यकीन माने उसके लोग उसे कैसे मानते हैं और वो कैसे अपने लोगों के साथ संसेर है मोदी। हमें मोदी मिल जाए, हमें तो नहीं नवाज शरीफ चाहिए, ना बेनज़ीर चाहिए, ना हमें इमरान खान चाहिए, कोई भी नहीं, जनरल मुशर्रफ भी नहीं चाहिए हमें। हमें सिर्फ प्राइम मिनिस्टर मोदी चाहिए जो इस मुल्क के टेढ़ों को सीधा करे, इस मुल्क की मैशियत को ऊपर ले, दुनिया के पाँचवें नंबर पे आ चुके हैं India वाले, आपको पता है, तो इस मुल्क को वो ऊपर लेके जाए। अभी हमें तलाश है तैयब उर्दगान की या मोदी की। डिफ़ॉल्ट तो हमने होना ही होना है, क्योंकि ये हमें लॉलीपॉप दे रहे हैं, गलत रास्तों पे चला रहे हैं, गलत इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। जो एक शख्स आया था आपके मुल्क को ठीक करने के लिए, ये बाजवा साहब ने उसका खाना ख़राब कर दिया।
यानी कि आप अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए India के साथ मिलजुल के रहने के लिए तैयार हैं, आप मोदी की हुकूमत को भी कबूल करने को तैयार हैं?
जी बिल्कुल तैयार हैं मोदी साहब, ग्रेट मैन। क्या कर रही हैं आप? मोदी कोई बुरा इंसान थोड़ी है। India के जो मुसलमान हैं वो डेढ़ सौ रुपये लीटर पेट्रोल ले रहे हैं ना, डेढ़ सौ रुपये का चिकन India वाले ले रहे हैं ना, India के मुसलमान, तो हम भी इंडियन मुसलमान होते, हमें क्या फ़र्क पड़ता है? इस मुल्क में जहाँ हमारे बच्चों को रोटी नहीं मिल रही है, आप यकीन कीजिए, पानी नहीं मिलता, लाइट नहीं मिलती, सुई गैस नहीं है हमारे घर में, सिलेंडर जब हम भरवाते हैं ना, सिलेंडर भरवाने जाते हैं वो भी ब्लैक में मिलता है हम लोगों को। तो सम टाइम फील होता है कि यार हम क्यों पैदा हो गए हैं।
अभी आप देखें कि पिछले साल कितने ज़्यादा यूथ जो है Pakistan छोड़कर चली गई, पता नहीं किन किन कंट्रीज़ में गई, लेकिन चले गए। लेकिन अब Pakistan के अवाम कह रही है कि हम यहाँ से ज़िंदा भागने के लिए तैयार हैं, चाहे हमें India जाना पड़े।
जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ये क्या कर रहे हैं हमारे साथ, ये किस रास्ते पे लेके जा रहे हैं हम लोग? यानी कि ये चाह रहे हैं कि आम सिविलियन जो है वो चोर बन जाए, डकैत बन जाए, पिस्तौल पकड़ ले, छुरा पकड़ ले, चाकू पकड़ ले। आप समझिए मेरी बात को जो मैं कहना चाह रहा हूँ। आपके बच्चे हैं, जब रात को आप अपने बच्चों की रोटी पूरी नहीं ना कर सकेंगे, आप कहेंगे हम कौन से मुल्क में पैदा हो गए हैं कि जो हम, देखिए इंसान की ज़रूरियात होती हैं, गाड़ी, बंगला, अच्छे कपड़े, अच्छा खाना, मतलब इसमें तो हमारा आटा चीनी नहीं पूरा हो रहा, गाड़ी बंगला तो बहुत दूर की बातें हैं।
अभी आप ये देखें डिफेंस साइड पे, गुलबर्ग साइड पर बहुत जो है अमीर कबीर तबका भी रहता है जिन्हें इस महंगाई से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पिस रही सिर्फ निचली अवाम है।
जी आपका और मेरे जैसे इंसान को फ़र्क पड़ता है। जो आप जैसा मेरे जैसा दिन में हज़ार दो हज़ार रुपये हम लोग कमाते हैं और रात को पता चलता है घर का खर्चा चार हज़ार जो एक्सपेंस है। पेट्रोल जिस मुल्क में दो सौ सत्तर पचहत्तर रुपये का पेट्रोल हो, चिकन जहाँ पाँच सौ रुपये किलो हो, आप बात को समझिए। अभी आठ महीने पहले आप देखें कि कोई भी रेट कहीं भी नहीं थे और हम कह रहे थे कि बहुत ऊपर चले गए हैं, बहुत ऊपर। आठ महीने पहले इमरान खान साहब का दौर था, आप यकीन कीजिए मैंने इमरान खान साहब को वोट नहीं डाला। मतलब ये नहीं कि मैं किसी पार्टी का हूँ, लेकिन देखिए जो नज़र आ रहा है हमने तो वो बात करनी है। वो ही चोर, अब एग्जांपल देता हूँ आपको, Pakistan में अभी कंपेन चल रही है जी डॉलर चाहिए, डॉलर नहीं है हमारे मुल्क में। और तुम्हारे तो महल हैं यार लंदन में, उनके बदले डॉलर आएंगे, तो आप मुब्बे वतन तो बनो। आप
कितने असासे हैं इनके पास, वो बेचते क्यों नहीं है?
जी मैडम
अगर आपने बात की कि आप हुब्बुल वतन बने, तो अगर आपको वतन से इतनी मोहब्बत है तो कौन सा सियासतदान है एक मुझे बता दें जिसके पास असासे ना हो अरबों खरबों के, वो बेचें और किस्तें उतारें, इस मुल्क का कर्जा उतारें, इस मुल्क को बेहतर हालात की तरफ लाएं।
मैं आपको बताता हूँ जी जी
लेकिन नहीं, हमने नहीं बेचना भाई।
नहीं करना वो क्यों? क्योंकि वो हमारे टैक्स के पैसे हैं, वो पैसे हम लोगों के, देखिए टैक्स आप एक बबल लेते हैं तो आपको उस पर भी टैक्स देना, ईच एंड एवरीथिंग, हर चीज़ पे टैक्स देना पड़ता है। जब हम लोगों ने टैक्स पे किया, उन्होंने वो पैसा चोरी किया, मनी लॉन्ड्रिंग की, बाहर महल बनाए इन्होंने, अपने बंगले बनाए बाहर। अब वो बंगले Pakistan को ज़रूरत है यार, वो लेके आओ ना। वैसे तुम कहते हो कि हम फलां मुल्क पे गए मांगने के लिए, फलां मुल्क पे गए मांगने, फिर डायलॉग क्या है भाई, हम तो, आप तो हमारे बड़े भाई हैं, हमें शर्म आ रही है लेकिन हमारी मजबूरी है मांगना। भाई जब तुम लोगों से तरले मिन्नत कर रहे हो, मांग रहे हो, अपने तुम बेचो, मुल्क के लिए कुर्बानी दो, जो दुनिया तुम्हें कायद आज़म की तरह याद करे। और तुम तो मंगते बने हुए हो, अपने महल तुमने बाहर रखे हुए, सौ सौ इनके पास बाहर मुलाजिम हैं, सौ सौ मुलाजिम इनके पास हो। ये कौन बादशाह लोग पैदा हुए हैं? हमें चाहिए सिंपल आदमी, इमरान खान विदाउट जनरल बाजवा। एक इमरान खान सॉलिड तरीके से आए, पूरी यूथ के साथ आए, पूरा पता चले इमरान खान आए, यकीन करें मोदी और तैयब उर्दगान को काट देगा वो। अभी दिल से दुआ है हमारी कि या अल्लाह हमें मोदी दे दो कि जो आठ साल हमारे मुल्क पे गवर्नमेंट करे और हमारे मुल्क को सीधा कर दे। हम तो India को, पहले तो हम India के साथ कंपेयर करते थे, अब आप बिलीव कीजिए India के साथ हमारा कंपैरिजन है ही नहीं, किसी भी लिहाज से नहीं है। वो इधर हैं, हम लोग इधर हैं, इस चीज़ को मानना चाहिए। हम लोग सिर्फ एक अपनी अना पे झूठी तसल्ली जो मीडिया ने दिखाया सारी ज़िंदगी, बचपन से जो हमें पढ़ाया गया कि India दुश्मन है हमारा, यकीन करें बचपन से ये पढ़ाया होता ना हमें India हमारा दोस्त है, तो आज हमारा मुल्क कहाँ से कहाँ होना था। अभी अभी रिसेंटली आप India से दोस्ती कीजिए, आपका चिकन भी सस्ता हो जाएगा, आपके टमाटर, प्याज, आलू, ईच एंड एवरीथिंग, हर चीज़ सस्ती हो जाएगी। अगर अभी भी अना अपनी जो झूठी अना है, इसे झूठी अना कहते हैं, ये झूठी अना को अभी भी ख़त्म करें, India के साथ दोस्ती कर लें। वो बड़ा भाई है, मान लो वो बहुत बड़ा है आपसे, आप छोटे बन जाओ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप हर लिहाज से उनसे जुड़ने की कोशिश करते हो, पहले उस लेवल के तो हो जाओ।
सर आपका नाम?
फलक शेख।
फलक, Pakistan के डिफेंस मिनिस्टर khawajaasif ने एक तहलका खेज स्टेटमेंट दी है कि Pakistan default हो चुका है और हम एक डिफ़ॉल्ट मुल्क में रह रहे हैं। ये सुनने के बाद आप एज अ पाकिस्तानी आपके क्या जज्बात और ख़यालात हैं?
अच्छा, ये बात तो आप कर रही हैं ना, जो लोग इस टाइम वीडियो देख रहे होंगे ना, वो हमारी बैक साइड पे भी देखते हैं। यहाँ आप शॉप्स देखें, कस्टमर्स का आप रश देखें, यहाँ पे आपको लगता है ये मुल्क डिफ़ॉल्ट हो गया। आप बाज़ार में भी निकलें, लिबर्टी चले जाएं, लाहौर की बात कर रहा हूँ, आप पता नहीं कहाँ कहाँ से लोग देख रहे होंगे। आप लिबर्टी जाएं, गुलबर्ग जाएं, बड़े से बड़ा ब्रांडेड यहाँ पर Pakistan में ब्रांड यहाँ पर है, और वहाँ जाकर आप देखें कि आपको लगता है Pakistan default हो गया है। आप डिफेंस में जाएँ, लाहौर डिफेंस में, वहाँ खड़े हों, पाँच मिनट खड़े हों, आपको बड़ी से बड़ी स्पोर्ट्स कार यहाँ पर नज़र आएगी, बड़ी से बड़ी ऑडी नज़र आएगी हर बंदे के पास। आपको लगता है ये मुल्क डिफ़ॉल्ट हो गया। मैं ये आंसर दूंगा khawajaasif साहब को कि आप पहले ना बाहर निकल कर ज़रा सर्वे करें, ठीक है, अपनी आइज से करें। किसी, मैं कहूँगा हर बंदा जो पाकिस्तानी देख रहा है, कोई इंडियन देख रहा है, तो वो सर्वे करे। जब डिफ़ॉल्ट की बात की जाती है तो ज़रा सर्वे करे, फिर आपको पता लगेगा ये मुल्क डिफ़ॉल्ट नहीं होगा। या तो डिफेंस एक अलग मुल्क है, ठीक है, Pakistan एक अलग मुल्क है, या बहरिया टाउन अलग मुल्क है, या Pakistan अलग मुल्क है।
हम लोग तो हमेशा यही कहते हैं कि Pakistan की अवाम अमीर है लेकिन हमारे हुक्मरान गरीब हैं।
अच्छा, नहीं, हमारे हुक्मरान बहुत अमीर हैं। किसने कहा गरीब हैं? आपको किसने कहा गरीब है?
नहीं, ये कहते हैं ना कि हमारी हुकूमत ये कहती है कि जो हम लोग गरीब हैं, अवाम के पास बड़ा पैसा है।
नहीं, अवाम के पास पैसा नहीं है, अब ये हुक्मरानों के पास ज़्यादा पैसा है। आप बड़ी से बड़ी आप प्रोटोकॉल नहीं देखते? कभी देखा है शहबाज शरीफ साहब साइकिल पे जा रहे हो, चार दस गाड़ियाँ पीछे उनके होती हैं तो वो जा रहे होते हैं। India में मोदी साहब जा रहे हो तो उनके पीछे ही प्रोटोकॉल होता है। यहाँ पे पीएसएल का अब आप देखें, मैं तो ये कह रहा था कि आईएमएफ वाले हमारी पीएसएल की ओपनिंग ना देख ले तो पता लगे वो आईएमएफ वाले कर्जा ही ना दें। कितने करोड़ों का खिलाड़ी बिका है हमारा। तो ये आपको लगता है मुल्क डिफ़ॉल्ट हो गया? बातें बस हैं की जा रही हैं, नो डाउट इन्फ्लेशन है, आपकी महंगाई बहुत ज़्यादा यहाँ पर बढ़ी है, ये चीज़ें सारी सच हैं, ये माननी भी चाहिए। हर बंदे को फ़र्क पड़ता भी है इस चीज़ से, आम बंदे को मुझे भी फ़र्क पड़ा है। लेकिन बात मैं यहाँ पर ये करूँगा कि थोड़ा सा ना मुश्किल वक्त के बाद ना आसानी होती है, हर अंधेरे के बाद उजाला होता है। थोड़ा मुश्किल वक्त आ जाता है, इंसानों पे आ जाता है, कहते हैं सदका दो। अब आप देखें उन्नीस सौ कई लोग ऐसे भी हैं, कई कहते हैं जी 1947 में Pakistan बना, Pakistan की बात की जा रही है। अब कहते हैं जी 1971 में Pakistan बना, अगर आप बांग्लादेश जब हमसे अलग हुआ वो अलग हो गया, फिर Pakistan बना, कई लोग ये भी कहते हैं।
अब तो आपको पता है पहले 1947 में pakistan zindabad के नारे लगते थे, अब कुछ चैनल्स पर ये शॉर्ट चल रहे हैं कि लोग ये कह रहे हैं कि Pakistan से जिंदा भागो चाहे India जाओ।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, कोई pakistan zindabad है और जिंदाबाद रहेगा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत खुश हूँ अपने मुल्क से। वो होंगे जो लोग ख़िलाफ़ होंगे Pakistan के। देखिए अपनी अपनी राय की बात है, हमें प्यार है Pakistan से, इधर ज़िंदा भी हैं, मरने के लिए भी तैयार हैं, लेकिन कब्र भी इधर ही बनेगी, India नहीं जाएंगे, कहीं और नहीं जाएंगे, Pakistan में ही रहेंगे। अल्लाह ताला इस Pakistan की हिफाजत करे। और मैं कहूँगा जिस जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो वो खुद नीचे कमेंट सेक्शन में pakistan zindabad लिखें कि जो पाकिस्तानी है, जो प्यार करते हैं अपने मुल्क से।
चलिए मानते हैं डिफेंस की आवाम के पास, गुलबर्ग की आवाम के पास बड़ा पैसा है, लेकिन व्हाट अबाउट पुअर पीपल, जो गरीब तबका है उसके बारे में क्या कहेंगे, जो यहाँ पर दो वक्त की रोटी के लिए तरस रहा है, वो लोग जो अपने बच्चों के साथ रोटी के लिए हालात से तंग आकर खुदकुशियाँ कर रहे हैं।
अच्छा, इसकी मैं ना एग्जांपल एक आपको देता हूँ, कहीं गरीब लोग मेरे नाराज़ ना हो जाएं यहाँ पर। अच्छा, बेसिकली ना पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है हमारे Pakistan में, हमें उस पर काम करना चाहिए, उस पर कंट्रोल करना चाहिए। आप पुराने दौर में देखें बारह बारह बहन भाई होते थे, ठीक है। अब कहते नहीं आजकल के दौर में बच्चे दो ही अच्छे। आपने अपने खर्चे खुद बढ़ाए हुए हैं, आप ये चीज़ माने। जहाँ पर अगर आपको पता है आपकी पच्चीस हज़ार सैलरी है, आप अपने दो बच्चे पैदा करें, अपनी ये आपस में अपनी कम्युनिकेशन करें, हमने दो बच्चे करने हैं। आप यहाँ पे पांच बच्चे पैदा कर लें और उनके खर्चे उठाएं, फिर आपसे कहाँ गुजारा होगा।
मुझे ये बताएं, India हमारा हमसाया मुल्क, वो इस साल अप्रैल में चाइना को पीछे छोड़कर दुनिया का सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क बनने जा रहा है, लेकिन उनके हालात तो हमसे बड़े बेहतर हैं। आप वहाँ पे देखें तो उनकी इकॉनमी देखें, वो हर सेक्टर में ग्रो कर रहे हैं, आगे जा रहे हैं, वो अपनी आबादी को ही यूटिलाइज़ कर रहे हैं, अपनी पॉपुलेशन को जो है यूटिलाइज़ करके जो है मैन पावर बढ़ा रहे हैं।
अच्छा, मैं आपको यहाँ पर एक और India की बात करता हूँ। नो डाउट उन्होंने कई जगहों पे कंट्रोल किया है, लेकिन मैं अभी भी ये कहता हूँ उनका मीडिया ना वफादार है India के साथ, हमारा मीडिया वफादार नहीं है।
अच्छा,
ये बात माने आप, पता नहीं आप लगाती हैं ये बात कि नहीं, ये आपने बात लगानी है।
नहीं मैं लगाऊंगी लगाऊंगी, ठीक है।
देखें उसकी वजह ये, उनका जो मीडिया ना कभी भी अपनी पोएटी नहीं दिखाता। आप मुझे बताएं कि India ने दिखाई हो ये बेरोज़गारी होगी, जबकि India में सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी है। आप
आपको पता है कि हर साल जो है रिपोर्ट शाया होती हैं, सर्वेज होते हैं, जिसके मुताबिक ये साबित हुआ है कि India ने अपनी गुर्बत कंट्रोल की है।
देखें सर्वे नहीं की होगी, मैं ये नहीं कहता नहीं की होगी, वो तो हमसे कई गुना पता नहीं कितने हज़ार उनके सूबे हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ उनके वो आबादी उनकी बढ़ इतनी ज़्यादा है। लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक बात बताऊँ, India की जो आप पोवर्टी है ना वो नहीं दिखाते। उनका दिल्ली कह लें, मुंबई कह लें, जो स्टैब्लिश उनकी कंट्रीज़ हैं, उनके जो सॉरी उनके जो वहाँ पे हैं स्टेट्स हैं अच्छे भी हैं, लेकिन आप दूसरी जगह पे जाके देखें वहाँ पर लोग रो भी रहे हैं रोटी को। आप देखते नहीं वहाँ पे कैसे कैसे, मतलब दिखाते नहीं है ना, मसला ये है हम लोग देखते नहीं हैं। अब
जब दिखाया ही नहीं तो आपको पता कैसे चला?
रियलिटी बता रहा हूँ मैं आपको। आप अगर India का सर्वे करें, ठीक है, आप India जाएं, नहीं मैं India नहीं गया, मैं India नहीं गया, आप India जाएं, ठीक है, वहाँ जाके बात करें लोगों से, लोग बताएंगे।
आप India गए?
लेकिन उनका मीडिया बात क्या करता है Pakistan के ऊपर कि Pakistan में ये हो गया, आटा नहीं मिल रहा, Pakistan में ये हो गया। अब ज़ाहिर बात है पेट्रोल का रेट थोड़ा सा बढ़ता है यहाँ पे, बाईस रुपये पच्चीस रुपये बढ़ेगा, वो लोग पंप की तरफ जाते हैं, वो वहाँ से कोई रिकॉर्डिंग हम लोग करते हैं, वो वहाँ से रिपोर्ट चला देते हैं कि Pakistan में ये हो गया, Pakistan में ये हो गया। अपनी चीज़ वो नहीं दिखाते। वो मैं लॉयल की बात तभी कर रहा हूँ कि अपने मुल्क से वो लॉयल हैं।
क्योंकि उनके मुल्क में आज भी पेट्रोल 105 रुपये लीटर है और हमारे मुल्क में 272 पहुंच गया ना।
नहीं, नो डाउट, देखें करेंसी का तो फ़र्क आता है ना। अब यहाँ के बीस रुपये हों पाकिस्तानी, वहाँ के सौ रुपये है, अब वहाँ चौदह लाख की गाड़ी आ जाती है, यहाँ आप देखें अट्ठाईस लाख की है।
नहीं, वहाँ से आपको पाँच से चार लाख में भी अच्छी गाड़ी मिल जाएगी ना।
वही ना, मिल जाएगी। मैं ये कर रहा हूँ, कई जगहों पे गलत हम भी हैं, हम आवाम भी गलत हैं। अभी भी कैमरे के पता नहीं फ्रेम भाई ने कैसा बनाया हुआ है, ज़रा खोल के फ्रेम दिखाएं पीछे कितना रश है, लगता है ये मुल्क डिफॉल्ट हो रहा है। यहाँ पे लाख लाख रुपया, दो दो लाख की लोग शॉपिंग करके जाते हैं। ये ज़रा सब कैमरा इस तरफ खोलें, गाड़ियाँ दिखाएं कितनी खड़ी हैं। ये लगता है आपको डिफ़ॉल्ट होने जा रहा है?
अच्छा, तो डिफ़ॉल्ट होने वाले मुल्क की निशानी क्या होती है ये बता दें।
ये डिफ़ॉल्ट होने मुल्क की निशानी ये होती है कि लोग रोड पे आपको नज़र आएंगे, छीन छीना छनाई लगी होगी हर जगह, एक दूसरे को लूट रहे होंगे, नोच रहे होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें मैं समझता हूँ कि डिफ़ॉल्ट होने वाले की निशानी है, लेकिन ये मुल्क डिफ़ॉल्ट नहीं होगा अल्लाह के फजल करम से। ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूल अल्लाह के नाम पे ये हमारा मुल्क बना है और अल्लाह ताला इसको कायम व दायम रखेगा इंशाअल्लाह।
आपका नाम?
मोहम्मद विशाल।
अता मोहम्मद।
Pakistan के डिफेंस मिनिस्टर khawajaasif साहब ने एक स्टेटमेंट दी है कि Pakistan default हो चुका है और हम एक डिफ़ॉल्ट मुल्क में रह रहे हैं। क्या आपको ये लगता है कि हम एक डिफ़ॉल्ट मुल्क में रह रहे हैं?
शुक्र है उन्हें रियलाइज़ हो गया, काफ़ी जल्दी रियलाइज़ हो गया, लेकिन ये तो डिफ़ॉल्ट तो Pakistan काफ़ी अरसा पहले ही कर गया था।
अच्छा,
और वो बेसिक बात ये है कि जब एक चीज़ की आप जब मतलब काम स्टार्ट करें, उसका आपका आइडियोलॉजी जो है वो डिफरेंट हो, और जब आप उसको लेके चलें तो आप अपनी आइडियोलॉजी को बिल्कुल ही चेंज कर लें तो ऑटोमेटिकली आप डिफ़ॉल्ट कर जाते हैं। और उसकी सबसे बड़ी बात जो है वो उन्नीस सौ इकहत्तर की जंग थी, जब हमारे से हमारा एक हिस्सा जो है वो अलग हो गया था। सबक हमें तभी आ जाना चाहिए था कि हम अपनी बेसिक्स से बहुत दूर चले गए हुए हैं। तो कायद आज़म के एक बात मैं बताता जाऊँ, किसी ने पूछा था कायद आज़म से कि अगर आपको फ़ौरन Pakistan मिल जाता है तो उसका कानून क्या होगा, तो उनके पास कुरान में कुरान पाक मौजूद था, उन्होंने कहा था ये कानून होगा। ठीक है, बहुत अच्छी बात है, करारदाद मकासद रही, लेकिन उससे बाद से लेके आज तक आप देख लें कि आज नाइन्टी परसेंट अवाम को यही नहीं पता होगा कि Pakistan का पूरा नाम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ Pakistan है। सबको सिर्फ Pakistan याद है, इस्लामिक रिपब्लिक बाहर से निकल गया है। और जब ये होता है तो ये मुनाफ़िक़त की निशानी और मुनाफ़िकों का फिर यही हाल होता है जो हमारे साथ हो रहा है। हम खुद गलत हैं इस चीज़ के अंदर।
1947 में जब Pakistan बना, हम India से अलग हुए तो pakistan zindabad के नारे लगते थे, लेकिन अब टीवी चैनल्स पर जो नारे लग रहे हैं Pakistan के अवाम की जानिब से ये है कि जिंदा भागो Pakistan से, बेशक India चले जाओ।
तो ये तो वो ये डरपोक लोग हैं जिन्हें मतलब वो निशानियाँ सारी नज़र आ रही हैं, लेकिन वो ये नहीं समझ रहे कि हमें अपनी डायरेक्शन सही करनी चाहिए। आपके पास अगर आप डिफ़ॉल्ट भी हो गए हैं, लेकिन अगर आप अपनी डायरेक्शन सही कर लें तो ऑटोमेटिकली अल्लाह ताला आपको जो है वो दोबारा उसी जगह पे ले आएगा जहाँ से आपने स्टार्ट किया था।
गिलगित बल्तिस्तान के लोग ये नारेबाजी कर रहे हैं काफ़ी दिनों से कि कारगिल स्कर्दू खोल दो, टूटे टूटे रिश्ते जोड़ दो। यहाँ तक कि कश्मीर के लोग जो हैं वो भी India के साथ दोबारा इल्हाक करना चाहते हैं, क्योंकि Pakistan के हालात इतने ख़राब हो चुके हैं कि उनको आटा तक नहीं मिल रहा। तो अब यहाँ पे इवन के लाहौर की आवाम भी ये नारे लगा रही है कि हमें ज़िंदा यहाँ से निकलना चाहिए, India के पास जाना चाहिए। क्या कहेंगे, इनका रुझान India की तरफ क्यों बढ़ रहा है?
देखें, पता क्या होता है, मतलब लोगों ने ना अपनी प्रायोरिटीज़ बना ली हुई हैं। अब ज़ाहिर सी बात है, हर एक पर्सन, एक आम इंसान जो है, इंसान की बात करूँ तो उसकी प्रायोरिटी क्या होती है? उसकी प्रायोरिटी होती है कि मुझे एक रोटी मिले अच्छी खाने के लिए, रोटी कपड़ा मकान, ये चीज़ें जहाँ पे अवेलेबल हैं लोग उस तरफ भागते हैं ऑटोमेटिकली। ये जो एरियाज़ थे ये बेशक हमारे अपने लोग हैं, कश्मीर के हो गए, बलोचिस्तान के हो गए, गिलगित के हो गए, लेकिन जब आप इनके साथ प्रॉपर तरीके से नहीं चलेंगे, उनकी बेसिक्स को आप पूरा नहीं करेंगे, और जब आप उनको ऑप्शन भी नज़र आएगी तो हर इंसान, कोई भी इंसान हो, इवन ये बड़ा मुश्किल फ़ैसला होता है, लेकिन कोई भी इंसान हो वो ऐसे फ़ैसले करने पे मजबूर हो जाता है। और ये बेसिकली मैं लाजमी तौर पर कहूँगा, ख़ास तौर पर पंजाब, सिंध और जो अपना के पी के के लोग हैं, इन्हें इस चीज़ को रियलाइज़ करना चाहिए कि हम अपने जो हुक्मरान जिन्हें हम सिलेक्ट करते हैं या जो भी हम उन्हें जिस तरह से भी हम उन्हें मानते हैं, बनाते हैं या वोट देते हैं, हम उनके ऊपर इस चीज़ का प्रेशर रखें कि वो अपनी बेसिक्स के ऊपर वापस आएँ, अपनी बेसिक्स के ऊपर वापस आएँ। हमारी बेसिक्स आपके सामने सबसे बड़ी एग्जांपल है अफ़गानिस्तान की। अफ़गानिस्तान को आईएमएफ ने खुद कहा है कि हमसे कर्जा ले लें। ये मैं वैसे ही हवाई बात नहीं कर रहा, ये ऑन रिकॉर्ड बात है, आप जर्नलिस्ट आप मेरे से ज़्यादा जानती होंगी। लेकिन उन्होंने कहा नहीं, हमने नहीं लेना। क्यों? उनके जहन में ये चीज़ क्लियर है कि सूद अल्लाह ताला से जंग है, और आप देख लें कि वो आपसे आगे चले गए हैं और वो चले जाएंगे आपसे आगे, क्योंकि वो अपनी बेसिक्स के ऊपर ठहरे हैं। इतना बड़ा मुआवजा है कि पूरी दुनिया की ताकतें, कौन सा मुल्क है जो जिसको आप ताकत नहीं मानते? अमेरिका हो गया, कनाडा हो गया, रशिया हो गया, ये तमाम ममालिक ने उधर
India जो है दुनिया का चौथा ताकतवर तरीन मुल्क बन गया, वो जिससे हम अलग हुए, जिनसे हमने आज़ादी हासिल की, जिनमें से हम निकले, आज वो दुनिया का चौथा बड़ा मुल्क बन गया है, चौथा ताकतवर तरीन मुल्क बन गया।
तो ये अल्लाह ताला, ये कुरान का एक बहुत बड़ा मौज़ा है। कुरान में आई था जिसका मफहूम है अगर तुम मोमिन रहोगे तुम सरबुलंद रहोगे, अगर तुम मोमिन नहीं होगे तुम जलील होगे। आप चेक कर लें, हम जलील हैं कि हम सरबुलंद हैं? हम मोमिन नहीं हैं, हम मुनाफिक हैं। मुनाफिकत क्या है हमारे अंदर कि हम ज़ुबान से तो कह देते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, उसके बाद आप पूरे दिन, हमारा यहाँ से दिन स्टार्ट होता है और जहाँ पे हमारा दिन एंड होता है, आप देख लें कि क्या कर रहे हैं हम।
ये था हमारा आज का प्रोग्राम। आपने जानी पाकिस्तानी अवाम की राय। उम्मीद है आपको आज का हमारा ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। आप भी अपनी राय का इजहार कर सकते हैं नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में। इसी के साथ मुझे इजाज़त दें, पर जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अल्लाह हाफ़िज़।